तो हे गाइज अभी बच चुके हैं स्याम के साड़े पांच और वाई मैं काम से घर लोट रहा था तो इतनी पुलिया पर बैड़ गया हूं और यह हमारे ताल की पुलिया है यह देको मस्त धेरा बबानी है गंदा है लेकिन ठीक है ठटी हवा चद रही है वाई यह देको मस् में और शूरज तो वाई इन बादलों की बीच में च्छफ गया है यह देखो इदर की मस्त लोकेशन है मस्त हर्याली है इदर चारों तरफ यह देखो पर इदर मस्त स्कूल भी बना हुआ है बहुत बड़ा स्कूल है और यहां पर हमारे गाउं की पशू बगेरा आवारा पानी बगेरा पीते हैं और इदर भरा भी चला है जिससे पानी आ रहा है और यह ताल हमारा भर रहा है इसको ताल बोलते हैं और आज से एक डेठाल पहले मैंने यही अपना माइफस्ट ब्लॉग शूट की आता यह देखो है तो हवा तो काफी ठंडी ठंडी चल रही है पाई तो कोईवी नहीं है वाइग दूर दूर कोई नहीं है पानी की जरूर्व जड़ वर रहा है पानी के लगता हम सेंपनी शूने जाए घोरे घुला मैदान on Ilay the peng चार हो तरफ ने दिखो कि नहीं है चना है वाई एक दो खेतों में और और में गया नहीं हूं चना हो भी सकते हैं दूर दूर और इधर का महौल तो ऐसा ही है कि वहां जा रहा है जो मैंने सारा दिन वाई जो फिल्ड में काम किया तो उसका घर जाकर मुझे काम भी करना वाई तो यहीं वह जगह है वाई जहां पर मैंने अपना माइफस्ट व्लॉग शूट किया था वह भी तो इस पर ज्यादा सपोर्ट और प्यार तो नहीं मिला तो भाई मैं बहुत सारे चैनलों पर माइफस्ट व्लॉग वैसे तो अपलोड कर चुका हूं और यहीं वीरा माइफस्ट व्लॉग होनी वाला है वाई और यहीं मेरे दोकेवाज बॉय ब्लॉगर चैनल पर सब्सक्राइब कर देना वाई प्लेश चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आए एहां किसे मरीश को ठोड़के आ रही है कि ट्रेवी इसको ठोड़के आ रही है यह तो मिलते हैं नाइस्ट वलाग मैं जब तक लिए रादे रादे के बाइवाई